नमस्कार आप देख रहे हैं R.A.D. News और मैं हूँ बीना सिंग आपके साथ इस वक्त मैं हूँ पटना के टूल रूम में और मेरे साथ हैं टूल रूम के एडवाईजर D.K. सिंग सर तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे की टूल रूम है क्या नमस्कार मैंडम पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद की टूल रूम पर आपने एक स्टोरी बनाने का एक निश्य किया है मैं बताना चाहूँगा कि टूल रूम एक जो MSME मंत्राले भारत सरकार किया के अंतरगत ये एक ऑटनॉमस बॉडी है और ये प्राय जितने भी ह हमारे राज्य हैं मंत्राले के द्वारा लगभग 18 टूलूम के स्थापना की गई है तूलूम का जो मुख्य उदेश से है उदेश ये है कि हम दूतरह से जो अपने अपना जो मेंडिट है इसको हम लोग पूरा करते हैं आप जानते हैं कि जब भी विकास की हम बात करते हैं तो MSME सेक्टर सबसे पहले अग्रणी सेक्टर आता है और MSME को सरकार प्रमोट करने के लिए कई तरह की योजनाएं सरकार के द्वारा चलाई गई है टूलूम भी उन्ही योजनाओं में से एक है टूलूम के अस्थापना उदेश ये है कि हम MSME को सपोर्ट करें MSME को प्रमो उनको हम लोग उनके टेक्नलोजी अपग्रेडेशन के लिए उन्हें हम क्वालिटी टूल्ट्स, जेक्स, फिक्स्चर्स, मोल्ड, डाईज जो कि उनके डे टूड़े अक्टिविटीज में ये सभी कंपोनेंट्स की आवशक्ता होती है उसको बनाकर हम लोग MSME को सपोर्ट करते हैं ताकि उनके डे टूड़े अक्टिविटी जो वरकिंग जो है वो उनका बाधित नहों अगर वो कोई प्रड़क्शन का काम कर रहे हैं अगर कोई कांपोनेंट उनका तूट जाता है तो उसके लिए वो बनाने के लिए बहुत बड़े वरक्शॉप क्या वशक्ता ह होती है बहुत मेसिंडी क्या वशक्ता होती है जो की एक छोटा सा MSME इसको अफोर्ट नहीं कर सकता है इसी उद्देश से सरकार ने MSME मंत्राले ने टूल रूम के अस्थापना की कि जहां पर इस तरह की सुविधाएं MSME को मिल सके और MSME का जो प्रड़क्शन है वो बाधित टेक्नलोजी पर जो आधारित जो वर्किंग है उसका एक उनके जो वर्कर है वो नॉलेज होनी चाहिए या जिस तरह के वरकर उन्हें चाहिए स्किल्ड फोर्स चाहिए इंड़स्री को चलाने के लिए तो उस तरह के स्किल्ड फोर्स हम लोग यहां तयार करते हैं तो आत्मिरवर भारत के में ये MSME सेक्टर को स्टेंग्देन करना और जो हमारे यूद से उनको स्किल करना ये दो सबसे बड़ा एक कहें कि फोकस्ट एरिया है कि इसको जब तक हम लोग अच्छी तरह से फोकस्ट नहीं करके इस पर हम तैयारी नहीं करेंगे तो शायद आत्म कि इसकिल्ड फोर्स कि आव सकता है इंडस्टी के लिए वैसा इसकिल्ड फोर्स हम लोग तयार करते हैं प्रसिक्शन के दोरा तो जितने हमारे युवा हैं जो बेरुजगार हैं उनको यहां पर ट्रेणिंग की बवस्था की जाती है सर ये बताईए कि किस तरह की गुद दॉस्यली आती है कि कि मपकोमनेट निर्मान के लिए वह हमें डायाजिक आपरोच करते हैं और वहां हम उनको बना के देते हैं उसके लिए जो नमिनल चार्ज होता हम लोग लेते हैं दूसरी बात जब जहां प्रस्ट्शन की भात है तो हमारे हा कई तरह के की सुविधा है जो अभी हम लोग बिसिकली जो ट्रेनिंग चला रहे हैं बिहार कौसल विकास मिशन के अंतरगत भी हमारे हैं ट्रेनिंग चला जाती है उसमें जो इलिजिबिल्टी क्राइटेरिया है कि जो भी नवजुबक बेरोजगार हैं इंटर पास है या आई टी आई उनको हम लोग इस प्रशिक्शन में लेते हैं जो प्रशिक्शन पुर्णतिया निसुल्क होता है लॉजिंग, बोडिंग, एंट्रेनिंग तीनों निसुल्क होते हैं हमारे होस्टिल के सुविधा है हमारे हैं केंटिन के सुविधा है सभी बच्चे ये चार बहिनों का ट् उडिशे निया बट्doesच कैंप्स होता है और शो बच्चे ने गजन्द रहते हैं मृट्टम इन रहते हैं ऑर फिर वह इंडस्टे में अबजर्ब होते हैं आप लोग self-employment में जाएं और उसके लिए हम लोग उनको सारा hand holding supports देते हैं loan के सुवधा, technical guidance की सुवधा, project report बनाने की सुवधा, ये सारी सुवधाइं हम उन जो प्रस्थिक्शनारतिय हैं उनको देते हैं और उनको ये हम मौटिवेट करते हैं कि आप बनिस्पत कि आप कहीं वेज इंप्लामेंट में जाएं किसी इंडास्टी में जाएं आप अपना एक छोटा सा रोजगार अस्थापित करें उससे क्या होगा कि हमें वो सेल्फ तो नियोजित होंगे ही और दूसरों को भी एक रो इस्था होती है और उसकी आवशक्ता होती है तो कुछ ऐसे कोर्स हैं जिसमें की सेल्फ इंप्लामेंट में कुछ शुरू करने की संभाव नाये हैं जैसे एसी फ्रीज मेंटेनेंस और भी कई ऐसे हमारे प्रोग्रम मॉबाइल रिपेरिंग्स तो यह सब में जो हम लोग ट और गुलता तकनीकी प्रस्ट्रिक्षण में बच्चों को प्रस्रिक्षित करते हैं अभी आप इंडस्टी में जिस तरह के वर्क फोर्स की आप शक्ता होती है जो टेक्नलोजी आज इंडस्टी में यूज हो रही है जिसको हम लोग C.N.C. टेक्नलोजी के नाम से जानते है CNC मतलब Computerized Numerical Control पहले जो इंजिनिंग इंडास्ट्री हैं वहाँ जो आपरेशन होते हैं ते वो ट्रेडिशनल मशीन है जो उनकों की हाथ से चला के मशीनों पर काम किया जाता था अब वो सारी मशीने फेजा उट हो गई हैं उन मशीनों की जगह पे Computer से Control मशीने आ गई हैं उसमें Computer के द्वारा Programming किया जाता है और Programming करने के बाद मशीन स्वतह उस Component का निर्मान करती है तो हमारा जो Prescription है मुलत तकनीकी Prescription का राधारित है जिसमें की हमारे Course का नाम होता है Certificate Course in Tool and Dye Making Certificate Course in Milling Certificate Course in Turning, CNC Turning जितने भी मसीने आजकल जो हमारी लेटेस्ट मसीन इंडास्ट्रीज हैं उसमें सभी मसीने Computerized Control के साथ चल नहीं है तो उन छेत्रों में हम बच्चों को प्रशिक्षित करते हैं उसके अलावे हमारे यहां Diploma Course की भी पढ़ाई होती है इस सेंटर में और प्राय जितने भी टूल लूम है वहां भी Diploma Course की भी पढ़ाई होती है जो AI City से अप्रूब होता है हमारे यहां तीन Diploma Course की पढ़ाई होती है जिसमें की Tool and Dye Making का कोर्स है Production Engineering का कोर्स है और Mechatronics Engineering का कोर्स है यह तीन ट्रेड हैं जिस तरह in malware techniques इंड़िक पढ़ाई होती है हमारे यहां भी होती है जो AI City से अप्रूब है उसके अलाभे है ITI Course की भी हमारे यहां पढ़ाई होती है जो ITI मेसनिस्ट का ट्रेड होता है वो हमारे यहां है जो दो साल का पॉर्स है दो साल का प्रमनोंज यह थो आईजे आई कर एक हुआ डिप्लोमा कि पढ़ाई हुई और उसके बाद सौ्ट ट्रैंनिंग इसको कहते हैं हम लोग प्रससंग्यटंट इवर्ण प्रस्डेवेड़पमेन से हमारे हा जए के है शे महिने का भी है सितरा की को सोते हैं इस किल ढrov ट्रेनिंग हम लोग देते हैं युअ टार्गेट ड्रूप में एवन आ cafe कफके भी कंडियेट हैं उनके लिए भी हमारे हैं ट्रेंविस्ता और यह जो सदुप अलप्रफंट ट्रेनिंग यह वह जाया सभी ट्रेनिंग निसुल्क होते हैं जिसमें कि आवासिय सुविधा, खाने पीने के सुविधा और प्रस्रिक्शन के सुविधा सभी निसुल्क होते हैं एड्मिशन क्राइटेरिया क्या है? क्या कोई एंटरेंस एक्जाम देना पड़ता है बच्चों को? बहुत अच्छा प्रस्णा अपनिकिया मैं, इसकिल डवलप्मेंट के जितनी भी ट्रेनिंग है उसके लिए कोई एग्जामनेशन, कोई क्राइटेरिया नहीं है, क्राइटेरिया सिर्फ यह है कि एक तो उम्र उनकी अठारा वर्स से नीचे नहीं होनी चाहिए और जो बिहार इसकिल डवलप्मेंट मिशन के अंतरगत जो कोर्स चलाए जाते हैं, उसमें क्राइटेरिया है कि उनका जो एजुकेशनल कौलिफिकेशन है, या तो टेन प्लस टू होनी चाहिए या आईटिया ही पास होनी चाहिए, कुछ हमारे ऐसे भी कारिक्रम है, जैसे कि नाशनल ST-ST hub scheme, यह हमारे मंतराले की scheme है, उसके अंतरगत, जो क्राइटेरिया है, उसमें दसमी पास भी है, आटमी पास भी है, जिस तरह का कोर्स हम सेलेक्ट करेंगे, जिस तरह की कानिडेट की availability हमें होती है, अच्छा, वो इसके मोबाइल रिपेरिंग का कोर्स है, तो मोबाइल उसका जो eligibility criteria टेंथ पास रखे में, क्योंकि उसमें कुछ ऐसी चीज़े हैं, कि उसे नीचे के अगर हम बच्चों को लेंगे, तो शायद वो नहीं समझ पाएंगे, तो कोर्स के मताबिक eligibility criteria फिक्स की गई है, एक हमारे मंतराले का गठन किया गया है, जिसको हम लोग कहते हैं skill development and entrepreneurship, एक अलग मंतराले का गठन बारत सरकार ने किया है, उस मंतराले के द्वारा जितने भी skill development के courses किसी भी institution के द्वारा चलाया जाते हैं, उन मंतराले ने skill development courses का एक framework बनाया है, जिसको हम लोग कहते हैं, national skill qualification framework, NSQF, जहां भी कोई भी training अगर skill development की हम करते हैं, तो उसी framework में जो course content है, उसी course content के मुताबिक हम को skill development की training चलानी होती है, इसलिए कोई भी course उसमें eligibility criteria भी mention है, हर course के लिए किसी में ITI पास है, किसी में 10 plus 2 पास है, किसी में 8 मी पास है, तो जो भी जिस course में जो eligibility criteria mentioned है, उसके मुताबिक हम लोग यहां लेते हैं, जो हम लोग अभी course यहां च चतरगत है, उसकी criteria 10 plus 2 और ITI है, यह course हमारा online registration होता है, बच्चे online registration करते हैं, और 40 का registration हो जाने के बाद हम लोग एक 40 का batch create करते हैं, इसमें registration हो रहा है, सभी website पे mention है और सभी का registration online होता है, तो कोई भी candidate जो उस eligibility criteria को fulfill करते हैं, जहां तक skill development की बात है, आपने हम बताना चाहू होगा कि यह courses जो बिहार skill development mission के अंतरगत हैं, उसमें सिर्फ बिहार के ही जो निवासी हैं, वही उस course में भाग ले सकते हैं, लेकिन जो हमारा दूसरा course है, जो centrally sponsored course है, जैसे national SCST hub, ATI scheme, इसमें किसी भी राज्य के candidate हैं, जहां कहीं की रहने वाले हैं, वो हमारे website पे registration कर सकते हैं, और जैसे ही 30 का, हम अपना daily website से चेक करते हैं, हमारे जो training in charge हैं, अगर जिस course में 30 से ज्यादा का registration हो जाता है, हम उन candidate को यहां बुलाते हैं, और सिर्फ जो उनका eligibility criteria है, उसको चेक करते हैं, कोई internets नहीं, कोई interview नहीं, क्योंकि हम skill development करने हैं, हम चाहते हैं कि जो हमारे यूद्स हैं, सभी skilled हो, इसलिए उसमें internets का कोई सवाल नहीं पैदा होता है, सिर्फ यह होता है, कि जिस course के लिए वो आ रहे हैं, उसकी eligibility criteria जो है, वो उसको meet कर रहे हैं, कोई test नहीं, कोई interview नहीं, आते हैं, 30 की संख्या हो जाती है, हम उनको training उनका start कर देते हैं. ज्यादा जाते हैं, क्या बिहार में एक criteria पूरा होता है, जो बच्चे हैं, वो demand है, इसमें, demanding है, लेखे मैं, जहां तक बिहार की बात है, आप जानते हैं, बिहार वो युवाओं का राज्य कहा जाता है, हमारे यहां युवाओं की जनसंख्या है, खासकर के 35 से, मतलब 25 से 35 के एज में, वो हमारे यहां, कहा जाता है कि यूथ हमारे asset है, एक human resource है हमारा, तो जहां तक prescription की बात है, मैं समस्ता हूँ, यहां पर prescription का जो response है, बच्चों का, वो जारखंट से अधिक है, prescription की बात, industry जारखंट में निश्य तरूप से अधिक है, वहां हम MSME को support यहां से ज अपी अच्छा आ रहा है, और हमारे prescription कारिकरम में हमेशा, जितने भी हमारे capacity है, वो full capacity में हम रूप से अधिक है, और उसके लिए हम इसकी जो अपनी tool room की जो सुविधाएं हैं, इसके लिए जितने भी district magistrates हैं, जितने भी हमारे NGOs हैं, जो grassroot level में काम करते हैं, सबों से हमार contact है, हम जब training program एनाउंस करते हैं, तो सबों के सबों को हम approach करते हैं, सबों के पास हम अपनी publicity करते हैं, कि आप अपने candidate को हमें भीजिए, क्योंकि हमारी machinery उतनी नहीं है कि हर जिलों में जाके हम अपने अपने officer को बेज सकें, लेकिन हर district by state से हम cooperation लेते हैं, और वहां से उनक में state हैं, उनके द्वारा लगभग 100 ST के बच्चे हमारे हैं बेजे जा रहे हैं, उनका registration किया जा रहा है, तो इसकी जितनी भी जो प्रस्रिक्शन में जो response है हमारे राज्य में, वो अने राज्यों से बेहतर है, और युबाओं में वो जागरुकताव आई है कि हमको skilled होना ह है, दूसरा कोई option नहीं है, क्योंकि जो युबाओं आगे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए रोजगार में उनको लाने के लिए एक ही option है कि उनको skilled करना और दूसरा कोई option नहीं है, इसलिए skilling के लिए एक जो कहें के एक strong ecosystem तयार करना, उसमें tool room एक बहुत पू तो धन्यवाद आपने आपका जो channel इस tool room के activities पर एक story बनाने का जो निश्चे किया है, निश्चत रूफ से tool room इससे बहुत लावानवित होगा और इसकी सूचना जन जन तक जाएगी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थे हमारे साथ tool room के advisor डीके सिंग जिनका कहना है कि बिहार के युवा जो है वो अगर skill develop करना चाहते हैं, इस छेत्र में रोजगार ढूनना चाहते हैं, तो यहां कर मुफ्त में बिना किसी entrance exam के अपना admission करा सकते हैं और अपने भविश्य को सवार सकते हैं, तो अभी ह हमने विस्तार से जाना की tool room क्या है, आपको हमारा ये content कैसा लगा हमें जरूर बताया, साथ ही हमारे चैनल को share करना, like करना और subscribe करना, ना भूले, धन्यवाद